हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aalokan Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं अमनदीप आपके लिए लेकर आई हूँ राजस्थान का इतिहास। पुरानी क्लास में हमने देखा था, हम मेवाड़ का इतिहास पढ़ रहे हैं और हमने देखा था, हम महाराणा प्रताप तक हमने पढ़ लिया था किस प्रकार जो वंशक्रम बढ़ रहा है आगे, ठीक है। और महाराणा प्रताप का जब हम पढ़ रहे थे, हमने उसमें पढ़ा था कि हल्दी घाटी का युद्ध। तो लास्ट क्लास में मैंने बताया था कि हम हल्दी घाटी युद्ध के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, हल्दी घाटी का जो युद्ध है हम सब जानते हैं, अकबर और महाराणा प्रताप के मध्य हुआ। लेकिन हल्दी घाटी युद्ध के पूर्व, हल्दी घाटी युद्ध से पूर्व भी अकबर के द्वारा बहुत सारे शिष्टमंडल भेजे गए थे। कल हम उसकी चर्चा कर रहे थे। देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है वह है महाराणा प्रताप। तो मैंने आपको क्लास में बताया था, पिछली क्लास में बताया था कि उदय सिंह जो है, उदय सिंह के द्वारा उदयपुर नगर की स्थापना की जाती है गिरवा की पहाड़ियों में, और जयमल और पत्ता जो है वीरगति को प्राप्त होते हैं। और अकबर के द्वारा आगरे के किले के जो द्वार है उस पर पाषाण की मूर्तियां लगवाई जाती हैं। मैंने आपको कल की क्लास में बताया था। इसके बाद में जो अकबर और मेवाड़ के बीच में निरंतर क्या रहता है, युद्ध रहता है। और जब महाराणा प्रताप शासक बनते हैं तो हल्दी घाटी का एक युद्ध होता है इसमें। इससे पहले मैं आपको बता रही हूँ कौन कौन से शिष्टमंडल अकबर के द्वारा भेजे जाते हैं। अकबर के द्वारा पहला शिष्टमंडल भेजा जाता है जलाल खां के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में भेजा जाता है? जलाल खां के नेतृत्व में भेजा जाता है। 1572 में भेजा जाता है। ठीक है, देखिए हमसे क्रम भी पूछा जाता है किस क्रम में ये शिष्टमंडल आए थे, तो हम शिष्टमंडल पढ़ रहे हैं। ठीक है, दूसरा जो नंबर का है शिष्टमंडल वो मानसिंह के नेतृत्व में आता है। ठीक है, मानसिंह ये कछवाहा शासक थे। तीसरा जो शिष्टमंडल है वो जाता है भगवान दास के। देखिए, भगवान दास को भगवान दास भी बोला जाता है। ये भी कछवाहा के शासक थे, कछवाहा वंश से थे।
चौथा जो शिष्टमंडल भेजा जाता है वो टोडरमल जो है उनके नेतृत्व में भेजा जाता है। इन चारों जो शिष्टमंडल जो भेजे जाते हैं, इन सब के द्वारा ये कहा जाता है महाराणा प्रताप को कि आप अकबर की अधीनता स्वीकार कर लीजिए, लेकिन स्वाभिमानी महाराणा प्रताप जो हैं अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं करते हैं। पहले अकबर की पहले जो नेतृत्व में भेजते हैं, जलाल खां के नेतृत्व में भी दूसरी बार भेजा जाता है, तीसरी बार भेजा जाता है, चौथी बार भेजा जाता है। तो अब क्या होता है, अकबर को महाराणा प्रताप के प्रति एक ऐसी मतलब रोष पैदा होता है अकबर को कि अब मुझे, उसका एक उद्देश्य बन जाता है अकबर का कि अब मुझे महाराणा प्रताप को किसी ना किसी तरीके से, चाहे कैसा भी चाहे साम दाम दंड भेद, अपने अकबर को सॉरी महाराणा प्रताप को अधीन लाना है। ठीक है, तो अब क्या होता है, इसके फलस्वरूप हल्दी घाटी का युद्ध होता है। देखिए हल्दी घाटी का युद्ध जो होता है वो होता है 21 जून 1576 को। ये सारे आते हैं 73 में आते हैं। देखिए ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, सन वगैरह भी पूछ लिया जाता है कब आते हैं ये, ठीक है। ये दिसंबर में आता है, अगर डीपली भी पूछ लिया जाए ये नवंबर में आता है, और ये जून में आता है, और ये आता है ये नवंबर, ठीक है। तो हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? 21 जून 1576। देखिए 21 जून 1576 है वो गोपीनाथ शर्मा के अकॉर्डिंग है। देखिए पूछ लेते हैं एग्जाम में, गोपीनाथ शर्मा के अकॉर्डिंग 21 जून 1576 को यह युद्ध हुआ। 18 जून 1576 को अधिकांश विद्वान मानते हैं कि यह युद्ध हुआ, ठीक है। आशीर्वाद लाल महोदय हैं, उनके अनुसार भी है, स्पेशली अगर पूछा जाए तो आशीर्वाद महोदय, ठीक है, ये आ सकता है हमारे। तो ध्यान रखिएगा 18 जून आ जाए या 21 जून आ जाए तो आपको ध्यान रखना है कि हल्दी घाटी का युद्ध। अब यहाँ पर क्या होता है, 3 अप्रैल 1576 को जो मानसिंह है, मानसिंह 3 अप्रैल को मानसिंह और आसफ खां मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए, मेवाड़ के चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर आक्रमण करने के लिए 3 अप्रैल 1576 को अजमेर होते हुए मांडलगढ़ पहुंचते हैं और वहां से चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर आक्रमण करते हैं। हल्दी घाटी नामक स्थान पर अकबर की सेना और प्रताप की सेना का भिड़ंत होती है और युद्ध होता है। ठीक है, कुछ विद्वान मानते हैं 18 है, कुछ विद्वान मानते हैं 21 जून है। ठीक है, तो हल्दी घाटी के युद्ध में क्या होता है, एक युद्ध बड़ा फेमस है, हल्दी घाटी का युद्ध तो सब जानते हैं। एक युद्ध होता है हाथी युद्ध। हाथी युद्ध, हाथी युद्ध आपको ध्यान रखना है। इसमें हाथियों का युद्ध है। इस पे ना तो गोली चली थी ऐसा माना जाता है, ना कोई तोपखाने का तोप का प्रयोग हुआ था इस युद्ध में। ठीक है, सिर्फ हाथियों द्वारा ही युद्ध लड़ा गया। हाथी की जो सूंड है उस पे एक जहरीला खंजर लगा दिया जाता था, उनकी जो पूंछ पर क्या तलवारें बांध दी जाती थी, ऐसा युद्ध में यूज किया जाता था हाथियों को। दो हाथियों का नाम आता है लूणा और राम प्रसाद। आपसे पूछा जा सकता है कि लूणा और राम प्रसाद क्या है, कौन थे? हाथी हैं, सेनापति हैं, क्योंकि नाम इस प्रकार है। तो लूणा और राम प्रसाद जो हैं दो हाथियों के नाम है, ध्यान रखिएगा, हाथियों के नाम है। खांडेराव भी हाथी के नाम है, खांडेराव। मतलब इन्हें हाथी युद्ध इसलिए कहा गया क्योंकि हाथियों का इसमें हाथियों के द्वारा युद्ध लड़ा गया। मतलब हाथियों ने क्या किया, पूरी जो अकबर की सेना को जो उनके जो खंजर वगैरह लगे हुए थे सूंड के ऊपर जहरीले, तो वो जब उनको इधर उधर वो घूमते हैं, जिस प्रकार हाथियों को क्या प्रतिष्ठित भी किया, मतलब उनको उनका प्रशिक्षण भी किया जाता था। ठीक है, तो इस प्रकार ध्यान रखिएगा कि हाथी युद्ध होता है हल्दी घाटी युद्ध में, जिसमें देखिए ये हल्दी घाटी का युद्ध जो है अनिर्णायक युद्ध था। इसमें कुछ विद्वान मानते हैं कि अकबर की जीत हुई, कुछ बोलते हैं कि महाराणा प्रताप की विजय हुई। तो महाराणा प्रताप की इसमें विजय ही हुई थी, क्योंकि महाराणा प्रताप जो है इसमें झाला के द्वारा वो बाहर निकल आते हैं जब वो घायल होते हैं युद्ध में, इस युद्ध में। तो इसके बाद भी क्या होता है, अकबर की जो सेना होती है वो गोगुंदा में ठहरी रहती है, फिर भी महाराणा प्रताप का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ठीक है, तो याद रखिएगा कि हल्दी घाटी युद्ध में हाथी युद्ध भी आता है। हल्दी घाटी का तो युद्ध तो बड़ी कॉमन है, लेकिन हाथी युद्ध इसमें इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कौन से हाथी थे? लूणा और राम प्रसाद। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसमें। अब यहाँ पर क्या होता है, जो हल्दी घाटी युद्ध की घटना होती है, महाराणा प्रताप जो हैं मानसिंह के हाथी के जो मतलब हाथी को मारने की कोशिश करते हैं, मानसिंह के हाथी के ऊपर जाके उनको मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन मानसिंह बच जाता है। और क्या होता है, जो महाराणा प्रताप का जो प्रिय घोड़ा, आपने नाम सुना होगा चेतक, चेतक से क्या टांग टूट जाती है, ठीक है, उसकी टांग पर लग जाती है और वह घायल हो जाता है, ठीक है। इसी हालत में झाला जो है उस समय महाराणा प्रताप के पास पहुंचते हैं और उनका मुकुट धारण करते हैं और सेना का नेतृत्व करते हुए वीरगति को प्राप्त होते हैं। जब महाराणा प्रताप जो हैं काफ़ी दूर निकल जाते हैं रण क्षेत्र से, तो वहाँ पर उनका जो घोड़ा है चेतक, बलीचा नामक जगह है, वहाँ पे उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ध्यान रखिएगा कि जो चेतक है महाराणा प्रताप का घोड़ा है, प्रिय घोड़ा है, ठीक है, और उसकी समाधि कहाँ पर है? बलीचा में। पूछा जाता है बलीचा, बलीचा में किसकी समाधि है, पूछा जाता है ये एग्जाम में। बलीचा में महाराणा प्रताप के प्रिय घोड़े चेतक की क्या है, समाधि है। तो ध्यान रखना आपको ये सारे फैक्ट कि महाराणा प्रताप के लिए जो शिष्टमंडल अकबर के द्वारा भेजा गया था, इस सीक्वेंस से ही हमें याद रखना है। पहला है जलाल खां, दूसरा है मानसिंह, भगवान दास, टोडरमल, ठीक है। ये सारे सीक्वेंस हमें याद रखने हैं, इसी सीक्वेंस से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये हमें ध्यान होने चाहिए, ठीक है। एक हम कुछ इसका ट्रिक भी देखते हैं, जैसे करके जमा भट्टो नाम से, जमा भट्टो, ऐसे आप याद रख सकते हैं कि ज से जलाल, म से मानसिंह, भ से भगवान दास, ट से टोडरमल। तो एक तरह से एक ट्रिक है, आप याद नहीं होता तो आप इस ट्रिक से याद रख सकते हैं, जमा भट्टो के नाम से आप याद रख सकते हैं, ठीक है। अब इस युद्ध में क्या है, हल्दी घाटी का युद्ध जो होता है, इस युद्ध में एक क्वेश्चन और आता है, बनता है। हल्दी घाटी का युद्ध जो है काफ़ी महत्वपूर्ण युद्ध है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। मैंने आपको बता दिया हाथी युद्ध है इसमें, ठीक है। राम प्रसाद और लूणा क्या है, दो हाथी हैं। खांडेराव भी एक हाथी है, ठीक है। और इस युद्ध में एक हकीम खां सूर का नाम आता है, हकीम खां सूर। हकीम खां सूर कौन थे? ये प्रताप की सेना थी, उसकी हरावल सेना जो थी, प्रताप की हरावल सेना का नेतृत्व इनके द्वारा किया गया। मैंने आपको पुरानी क्लास में बताया था, हरावल, हरावल सेना अग्रिम भाग को कहा जाता है। हरावल किसको कहा जाता है? सेना के अग्रिम भाग को हरावल कहा जाता था, और सेना के पश्च भाग को, पीछे के भाग को चंदावल कहा जाता था। मैंने आपको पुरानी क्लास में बताया हो था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि जो एकमात्र एकमात्र मुस्लिम जो सेनापति थे महाराणा प्रताप की के सेना में, वो थे हाकिम खां सूर। और उन्होंने हरावल सेना, कौन सी? हरावल अग्रिम सेना का क्या किया था? नेतृत्व किया था। तो बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि महाराणा प्रताप की हरावल सेना का नेतृत्व किसने किया? ये पठान थे, ठीक है, हाकिम खां सूर, ठीक है, तो इन्होंने नेतृत्व किया था, ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। और 21 जून जो है गोपीनाथ शर्मा के अकॉर्डिंग है और 18 जून आशीर्वाद महोदय के अकॉर्डिंग है, और बहुत सारे इतिहासकार भी यही डेट हम मानते हैं, ठीक है। ये तो हो गया महाराणा प्रताप के हल्दी घाटी के। हल्दी घाटी का युद्ध जो है महाराणा प्रताप की जीत हुई थी इसमें, और अकबर की भी हार हुई थी। कुछ लोग बोलते हैं अकबर की जीत भी हुई थी क्योंकि चित्तौड़गढ़ के जो किले पर अधिकार कर लिया गया था। अब यहाँ पर क्या होता है, इस युद्ध को, हल्दी घाटी का जो युद्ध है, इस युद्ध को अलग अलग इतिहासकारों द्वारा नाम दिए गए हैं, वो भी आपसे एग्जाम में कूट के रूप में पूछे जाते हैं। हल्दी घाटी के युद्ध के को जो एक क्वेश्चन और आता है हल्दी घाटी के युद्ध से संबंधित, कि ऐसा कौन सा इतिहासकार था, ऐसा कौन सा इतिहासकार था जिसने हल्दी घाटी युद्ध को अपनी आंखों से देखा? तो अकबर के दरबार में एक इतिहासकार था बदायूनी। क्या नाम है? बदायूनी। बदायूनी। इसने हल्दी घाटी के युद्ध को आंखों देखा, आंखों देखा वर्णन किया, ठीक है। ये युद्ध में मौजूद था। ऐसे पूछ सकते हैं युद्ध में उस समय कौन मौजूद था, तो ये इतिहासकार है इन्होंने, और इन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध के विषय में कहा था गोगुंदा का युद्ध। हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा का युद्ध कहा इसने। क्या कहा था? गोगुंदा का युद्ध। एक और है अबुल फजल। अबुल फजल जो है इनका संबंध राजस्थान से नागौर जिले के थे, राजस्थान के नागौर जिले के थे, और अकबर के ये एक इतिहासकार थे, अकबर के दरबार में रहा करते थे, ठीक है। इन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध को खमनोर का युद्ध का, देखिए ये कोटेशन में पूछा जाता है आपसे सवाल। अबुल फजल ने क्या कहा? खमनोर का युद्ध। और आंखों देखा वर्णन किसने किया? बदायूनी ने। और क्या कहा हल्दी घाटी के युद्ध को? गोगुंदा का युद्ध, ठीक है, ध्यान रहेगा। इसके अलावा एक और इतिहासकार है, मैंने अभी आपको नाम भी बताया था, आशीर्वाद महोदय। उन्होंने इस युद्ध को बादशाह बाग बादशाह बाग का युद्ध कहा। और सबसे महत्वपूर्ण जो पूछा जाता है और सबको पता भी होगा ये, colonel James Tod. Colonel James Tod ने इस युद्ध को मेवाड़ का थर्मापोली कहा था। क्या कहा था? मेवाड़ का थर्मापोली का युद्ध कहा था। ठीक है, तो इस प्रकार हमसे ये इतिहासकारों के नाम भी पूछ सकते हैं कि गोगुंदा का युद्ध किसने कहा, खमनोर का युद्ध किसने कहा। एक बार ये क्वेश्चन आया भी है पेपर में, क्वेश्चन पेपर में ऐसे आया था कि अबुल फजल की असंगत कीजिए, ऐसे करके आया था, असंगत कीजिए, कौन सा असंगत है। ठीक है, तो यहाँ पर अब चारों ऑप्शन में से इन्होंने इस ऑप्शन को गलत बना दिया होगा क्योंकि कर्नल जेम्स टॉड ने मेवाड़ का थर्मापोली तो कहा ही है। ठीक है, अब हमें ये सब हमें पता अगर होगा तो हम ऐसे असंगत का कूट वाला जो क्वेश्चन है हम उसको आराम से ठीक कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ और दे दिया होगा तो ये असंगत हो जाएगा। इस तरीके से चार कोटेशन में ये क्वेश्चन पूछा गया है कंपटीशन के एग्जाम में। तो हमें ध्यान रखना है कि आंखों देखा हाल किसने कहा था? बदायूनी ने। खमनोर का युद्ध अबुल फजल ने, बादशाह बाग का युद्ध आशीर्वाद महोदय ने कहा था, और कर्नल जेम्स टॉड ने इसको मेवाड़ का थर्मापोली कहा है। ठीक है, अब देखिए हल्दी घाटी युद्ध के बाद में क्या होता है, प्रताप जो है, महाराणा प्रताप जो है वो अपने अभियान को जारी रखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, जो अकबर की सेना है वो गोगुंदा में टिकी रहती है। वहीं नियर बाय जो गोगुंदा के पास में एक जगह है कुंभलगढ़, ठीक है, वहां से अपने अभियान को ये जो महाराणा प्रताप है जारी रखते हैं। ठीक है, धीरे धीरे महाराणा प्रताप जो है अपनी सेना को संगठित करते हैं और अकबर की जो सेना है गोगुंदा से, वहां से जो गोगुंदा में छिपी हुई थी वहां से जाने लगती है। अब क्या होता है, अकबर के द्वारा शाहबाज खां के नेतृत्व में 3 अभियान भेजे जाते हैं। पुनः 3 सैन्य अभियान भेजे जाते हैं और ये क्या करता है, कुंभलगढ़ का दुर्ग, कुंभलगढ़ के दुर्ग पर अधिकार कर लिया जाता है शाहबाज खां के द्वारा 1577। ठीक है, फिर ये 78 में भी आता है। ठीक है, फिर महाराणा प्रताप के द्वारा कुंभलगढ़ के जो दुर्ग को जीत लिया जाता है, वहां पे भान सोनगरा जो है उसको किलेदार बना दिया जाता है। किसको किलेदार बनाया जाता है? महाराणा प्रताप के द्वारा भान सोनगरा को।
ठीक है, किलेदार बनाया जाता है। कुंभलगढ़ के जो दुर्ग पर पहले शाहबाज खां अटैक करता है, आक्रमण करता है 1577 में। फिर महाराणा प्रताप जो है कुंभलगढ़ के जो दुर्ग को पुनः प्राप्त कर लेते हैं। फिर 78 में भी किया जाता है, फिर न उसमें 79 में भी किया जाता है, और फिर लास्ट में 1580 में ये क्या होता है, चला जाता है, लौट जाता है, कुंभलगढ़ के दुर्ग को छोड़कर लौट जाता है। ठीक है, और यहाँ पर 1580, मई 1580 में अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल रहीम खाने खाना के नेतृत्व में पुनः कुंभलगढ़ का दुर्ग को पर आक्रमण किया जाता है। इसे कुंभलगढ़ के दुर्ग के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, कुंभलगढ़ के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान रखना है कुंभलगढ़ का युद्ध। देखो हल्दी घाटी का युद्ध, ऐसे बहुत सारे युद्ध आते हैं जो हमें ज़्यादा ध्यान नहीं रहते हैं। जैसे हल्दी घाटी का युद्ध तो हमें ध्यान रहेगा, जैसे खतौली का युद्ध है, काफ़ी फेमस युद्ध है, महत्वपूर्ण युद्ध भी है, वो तो हमें याद रहते हैं। लेकिन ऐसे युद्ध को कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है कि जो हमें लगता ही नहीं कि मतलब इस तरीके के चीज़ें पूछता है कि जो बच्चों को नहीं आती है, स्टूडेंट को नहीं आती होगी। तो ध्यान रखिएगा, कुंभलगढ़ पर जब अधिकार किया था शाहबाज खां ने, और उसे कुंभलगढ़ के युद्ध के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से अब्दुल रहीम खाने खाना जो था, इसका भी मुकाबला होता है जो महाराणा प्रताप हैं, जो उनके पुत्र हैं अमर सिंह, महाराणा प्रताप के पुत्र अमर सिंह फर्स्ट के साथ। ठीक है, अमर सिंह के साथ महाराणा प्रताप के पुत्र हैं। तो क्या होता है कि अमर सिंह के नेतृत्व में अब्दुल रहीम खान खाना के साथ युद्ध किया जाता है। तो इस युद्ध में अब्दुल रहीम खान खाना की हार हो जाती है और ये भी यहाँ से लौट जाता है। कहा जाता है कि अब्दुल रहीम खान खाना की जो स्त्रियाँ थी, वहाँ पे जो औरतें थी, उनको अमर सिंह द्वारा कैद कर लिया जाता है, किंतु महाराणा प्रताप के कहने पर उन्हें पुनः छोड़ दिया जाता है, ऐसा माना जाता है। तो इससे अब्दुल रहीम खान खाना महाराणा प्रताप के प्रति मतलब उसका हृदय काफ़ी द्रवित रहता है, मतलब उसको काफ़ी प्रशंसित करता है महाराणा प्रताप को। ठीक है, तो ये यहाँ से लौट जाता है 1580 में। एक और युद्ध होता है 1582 में, वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण युद्ध है। देखिए यहाँ पर निरंतर निरंतर अकबर के द्वारा अभियान भेजे जा रहे हैं। ठीक है, देखो ये बात आती है कि शिष्टमंडल तो मैंने आपको बता दिया कि शिष्टमंडल कौन कौन से आए थे। पहला जलाल खां था, फिर दूसरा आया था मान सिंह, तीसरा भगवान दास था, चौथा कौन था, टोडरमल था। ठीक है, टोडरमल के नेतृत्व में आया था। ये भी पूछा जाता है कि सैन्य अभियान सबसे पहले किसके के नेतृत्व में भेजा था। सैन्य अभियान पहले नेतृत्व में तो भेजा था, हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, वो तो हम जानते हैं, मान सिंह और आसफ खान के नेतृत्व में हुआ था हल्दी घाटी का युद्ध जो हुआ था, ठीक है। और एक और जो अभियान हमने देख अभी अभी पढ़ा, शाहबाज खां का जो है, इसको भी पूछ लिया जाता है कि 3 अभियान भेजे थे शाहबाज खां के नेतृत्व में, और आखिरी एक अभियान था अब्दुल रहीम खान खाना के नेतृत्व में भी भेजा। तो आपके कोर्ट में ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि ये कौन से सेनापति थे, क्या हल्दी घाटी के युद्ध में या मेवाड़ के युद्ध में ये सब के युद्ध से ये संबंधित हैं या नहीं। तो अब्दुल रहीम खान खाना का नाम आ गया तो ये मेवाड़ के युद्ध से संबंधित था, मतलब मेवाड़ से संबंधित है। महाराणा प्रताप के समय में ये यहाँ पर कुंभलगढ़ के दुर्ग पर अधिकार करने आए थे और कुंभलगढ़ का जो युद्ध भी होता है शाहबाज खां का जो के नेतृत्व में होता है। तो ये सब इस तरीके से हमें इन नामों को ध्यान रखना है। शाहबाज खां का नाम हम ध्यान रखेंगे क्योंकि इसके समय में 3 अभियान आए थे, 1577, 78, 89, है ना। तो इस तरीके से आते हैं। 80 में जो आता है उसका अभियान आता है अब्दुल रहीम खान खाना का आता है। इसके बाद में एक और इनका आता है जगन्नाथ कछवाहा के नेतृत्व में भी अंतिम अभियान आता है, ठीक है। इससे पहले, इस अभियान से पहले 1582 में दिवेर नामक स्थान पे दिवेर का युद्ध होता है, दिवेर का युद्ध। इस युद्ध का नेतृत्व भी महाराणा प्रताप के पुत्र अमर सिंह द्वारा किया जाता है। दिवेर नामक जगह पर, ये कुंभलगढ़ के आसपास ही है ये जगह, यहाँ पर अकबर का जो चाचा है, काका है, सुरेमा सुल्तान, उसका नाम है सुरेमा सुल्तान। सुरेमा सुल्तान को अमर सिंह के द्वारा पराजित किया जाता है, अमर सिंह के द्वारा पराजित किया जाता है। देखिए इस युद्ध में एक ऐसी घटना होती है कि अमर सिंह जो है अपना एक भाला लेते हैं, जो सुरेमा सुल्तान ने जो टोप पहना होता है लोहे का, उसको चीरता हुआ भाला उसके शरीर से होता हुआ जो घोड़े के शरीर तक पहुंच जाता है। ऐसा दृश्य देखकर जो मुगल सेना है अचंभित हो जाती है और वहां से भाग खड़ी होती है, और जो महाराणा प्रताप है उनकी प्रतिष्ठा होती है यहाँ पर, ठीक है। देखिए एक लोहे का टोप पहना हुआ है, उसके उनके शरीर से जाते देखो वो बैठे होंगे, जो सुरेमा सुल्तान है ऊपर घोड़े पर बैठा होगा, फिर टोप से लेकर और उनके शरीर तक गया, फिर घोड़े पर गया और वो फिर आके जमीन पर भी धंस जाता है। और वो जो सुरेमा सुल्तान है एक बुत की तरह दिखाई देता है इसमें। ऐसा दृश्य देखकर जो मुगल सेना डर जाती है और वहां से भाग जाती है, और महाराणा प्रताप की क्या होती है यहाँ पे प्रतिष्ठा होती है, उसका मतलब जो उनकी कीर्ति है चारों तरफ फैल जाती है। और अकबर क्या हो जाता है इसमें एक तरह से अपने आप को लाचार महसूस करता है यहाँ पे। इसके बाद में अंतिम एक अभियान होता है 1585 में जगन्नाथ कछवाहा के नेतृत्व में। ये अंतिम अभियान जगन्नाथ कछवाहा, अंतिम अभियान, तो ध्यान रखना है कि जो अंतिम अभियान जो है वो किसके नेतृत्व में होता है? जगन्नाथ कशवाहा के नेतृत्व में होता है 1585 में। ठीक है, इसके बाद में 1585 के बाद में मेवाड़ के विरुद्ध कोई भी अभियान नहीं होता है। ठीक है, 1585 तक यह अभियान चलता है और 1585 में महाराणा प्रताप द्वारा चावंड एक जगह है, चावंड, उसे अपनी नई राजधानी बनाया जाता है। चावंड को राजधानी कब बनाया? 1585 में। दक्षिण पर्वतीय क्षेत्र है। कहा जाता है कि चावंड जो है एक लूणा चावंडिया, लूणा चावंडिया एक राठौड़ वंश का दुर्बल शासक था, उससे छीनकर चावंड को राजधानी बनाया जाता है महाराणा प्रताप के द्वारा। ठीक है, और ये इनकी मृत्यु उपरांत 1597 तक, इनकी मृत्यु तक चावंड ही इनकी क्या रही थी? राजधानी रही थी। ठीक है, तो महाराणा प्रताप एक तो महाराणा प्रताप एक अच्छे व्यवस्थापक भी थे। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ, चावंड को राजधानी बनाने के बाद में महाराणा प्रताप के द्वारा यहाँ इस जगह पर सुख शांति से अपना जो समय व्यतीत किया गया। ठीक है, चावंड नामक स्थान पर 1615 तक ये राजधानी रहती है, अमर सिंह के बाद तक भी। ठीक है, कि अमर सिंह तक ये जो राजधानी रहती है। पूछा भी जाता है आपसे ये एग्जाम में कि चावंड राजधानी कब बनाई गई थी, तो 1585 में बनाई गई थी। कब तक राजधानी रही थी? 1615 तक जो है ये राजधानी रहती है चावंड। ठीक है, चावंड में जो 1585 को ये राजधानी बनाई गई थी, इसे संकटकालीन राजधानी भी कहा जाता है। संकटकालीन इसे क्या कहा जाता है? संकटकालीन राजधानी भी कहा जाता है। यहाँ पर रह के मेवाड़ में एक शैली का जन्म होता है, मेवाड़ में एक चावंड शैली का जन्म भी होता है। जब महाराणा प्रताप यहाँ थे तो चावंड नामक जगह से मेवाड़ जो चित्रकला की जो शैली है, चित्रकला, इसे चावंड शैली बोला जाता है, इसका जन्म होता है। ठीक है, महाराणा प्रताप के द्वारा यहीं पर हरिहर मंदिर बनाया जाता है, हरिहर मंदिर का निर्माण करवाया जाता है और इन्हीं के द्वारा राज्याभिषेक, विश्ववल्लभ ग्रंथों की रचना की जाती है। महाराणा प्रताप के अधीन इन ग्रंथों की रचना की जाती है यहीं पर चावंड में ही, जो इनके दरबारी कवियों द्वारा। ठीक है, दुरसा हाड़ा के द्वारा विरुद्ध छिहत्तरी, जिसमें महाराणा प्रताप की प्रशंसा की गई है, विरुद्ध छिहत्तरी नामक ग्रंथ की रचना की जाती है। यहीं पर हेमरत्न सूरी के द्वारा गोरा बादल री चौपाई, गोरा बादल री चौपाई, ध्यान रखिएगा, गोरा बादल री चौपाई नामक एक बार एग्जाम में पूछा भी गया है, गोरा बादल री चौपाई ये लिखी गई थी। देखिए ये समय जो गोरा बादल है, आपको मैंने बताया था रत्न सिंह के दो सेनापति थे, ठीक है, रत्न सिंह के दो सेनापति थे, लेकिन ये लिखी कब गई? ये प्रताप के समय में लिखी गई। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि गोरा बादल री चौपाई जो है वो हेमरत्न सूरी द्वारा लिखी गई थी प्रताप के समय में, ठीक है। और कौन थे गोरा और बादल, कौन थे ये? रत्न सिंह जो थे, अलाउद्दीन खिलजी का जब आक्रमण होता है चित्तौड़ पर 1303 में, तो गोरा बादल वीरगति को प्राप्त होते हैं, ठीक है। और दो सेनापति थे रत्न सिंह के, तो ध्यान रखिएगा कि हेमरत्न सूरी ने महाराणा प्रताप के समय में इस ग्रंथ की रचना की थी और दुरसा आड़ा ने विरुद्ध छिहत्तरी में महाराणा प्रताप की प्रशंसा की है इसमें, ठीक है। तो पूछ सकते हैं कि कौन कौन से ग्रंथ है। और देखिए इन ग्रंथों की रचना भी महाराणा प्रताप के समय में हुई थी, विश्ववल्लभ, राज्याभिषेक, तो इस तरह के ग्रंथ भी हमें ध्यान रखिएगा। और चावंड शैली, जो चावंड शैली जो है चित्रकला की जो शैली है इसका भी इसमें आरंभ हुआ था मेवाड़, जब महाराणा प्रताप की जो संकटकालीन राजधानी चावंड थी। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। ये दुर्जा हड़ा की जो ये किताब है ये एक बार क्वेश्चन पूछा भी गया है, सब बुक्स के हमें नाम याद रखने हैं। देखिए महाराणा प्रताप से संबंधित एग्जाम में बहुत बार और एक ना एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन तक पूछे ही जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कुंभा है, कुंभा का सांस्कृतिक योगदान बहुत ज़्यादा है, तो उनकी जो किताबें जो लिखी गई उनके विषय में पूछ सकते हैं। इसके बाद में अगर चांसेस बनते तो महाराणा प्रताप से जो क्वेश्चन बनने के बहुत ज़्यादा ज़्यादा चांसेस बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसी जगह पर रहते रहते 1597 में महाराणा प्रताप की मृत्यु हो जाती है। पूछा भी जाता है, इनका सन भी पूछा जाता है, 19 जनवरी 1597 में इनकी मृत्यु हो जाती है। और ये भी पूछा जाता है इनका जन्म कब हुआ था, ध्यान रखिएगा इनका जन्म कब हुआ था, 9 मई 1540 में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और 97 को इनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा आप, ये सब चीज़ें ये पूछते हैं एग्जाम में। देखिए ऐसा माना जाता है कि जो महाराणा प्रताप है एक दिन जो धनुष की प्रत्यक्षा है, जो धनुष को खींचते हैं, उससे उनके शरीर पर कोई घाव हो गया था, उसके बाद वो अस्वस्थ हो गए और उनकी वहीं पर मृत्यु हो गई थी। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इनके द्वारा हरिहर मंदिर का निर्माण भी करवाया गया था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अब महाराणा प्रताप के बाद में जो नेक्स्ट जो शासक बनते हैं वो बनते हैं अमर सिंह बनते हैं। अच्छा, एक बात और ध्यान रखिएगा कि जब महाराणा प्रताप जब संकट के समय में थे तो उनकी सेना के पास में कुछ खाने को नहीं था, तो एक भामाशाह का नाम याद आपको ध्यान रखना है, भामाशाह। भामाशाह, देखिए भामाशाह नाम से काफ़ी योजनाएं भी चल रही हैं, भामाशाह योजना। ठीक है, भामाशाह राजस्थान का दानवीर कहा जाता है, मेवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है। इसके अलावा मेवाड़ का उद्धारक हमीर देव को भी कहा जाता है, हमीर को भी कहा जाता है, राणा हमीर को भी। ठीक है, राणा हमीर जिन्होंने राणा शाखा का, ठीक है, सिसोदिया वंश की स्थापना की थी उनको। जो भामाशाह है ऐसा माना जाता है, भामाशाह और उनके एक भाई है ताराचंद, क्या नाम उनका, ताराचंद। देखिए भामाशाह का नाम तो सबको याद होगा, लेकिन इनके भाई हैं ताराचंद, भाई हैं किनके, भामाशाह के। इनके द्वारा भी, दोनों के द्वारा क्या किया था, सम्मिलित रूप से महाराणा प्रताप की सहायता की गई थी। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। ठीक है, तो महाराणा प्रताप की सहायता इन्होंने क्या दिया था, 25 लाख रुपए इन्होंने दिए थे और 20,000 अशर्फियां सोने की सोने की अशर्फियां दान देकर महाराणा प्रताप की सहायता की गई थी। तो भामाशाह का नाम याद रखिएगा, ताराचंद उनके भाई थे, उनका भी नाम आप ध्यान रखिएगा। भामाशाह का नाम हम ध्यान रखते हैं लेकिन ताराचंद को भूल जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा। 25 लाख रुपए दिए थे और 20,000 अशर्फियां दी थी, जिसका इस्तेमाल करके महाराणा प्रताप के द्वारा 12 वर्ष तक अपनी सेना को जो है सेना की जो रसद सामग्री है जो भी उसकी पूर्ति की गई थी। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इनकी मृत्यु हुई थी। और बाडोली नामक जो जगह है, बाडोली में महाराणा प्रताप का स्मारक है। मैंने आपको बलीचा बताया था, बलीचा में किसका स्मारक है? बलीचा में स्मारक है महाराणा प्रताप के प्रिय घोड़े चेतक का। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो बाडोली में किसका स्मारक है? बाडोली में स्मारक है महाराणा प्रताप का स्मारक है। तो इस प्रकार एक महान योद्धा, व्यवस्थापक और एक राजनीतिक जो है, एक स्वाभिमानी जो व्यक्ति है, उनकी मृत्यु हो जाती है। और इनके बाद में जो नेक्स्ट जो है मेवाड़ की गद्दी पर बैठने वाले जो दावेदार होते हैं वो है अमर सिंह। ठीक है, अमर सिंह। ठीक है, तो नेक्स्ट जो हमारे शासक है वो है अमर सिंह, अमर सिंह प्रथम। ठीक है, ये 1597 से 1620 तक ये शासक थे। ठीक है, अमर सिंह जो है, देखो अमर सिंह के समय में भी जो मुगल आक्रमण वगैरह हो रहे थे, लेकिन इन्होंने क्या किया था, हरी झाला के नेतृत्व में एक अलग विभाग का सैन्य विभाग जो बना दिया था, सैन्य विभाग बनाया था इन्होंने। हरी झाला के नेतृत्व में सैन्य विभाग बना दिया था एक अलग से ही, कि मतलब इसके लिए अगर कोई भी आक्रमण होता है तो हरी झाला है जो उनको सेनापति बना दिया गया था, तो ये मतलब उनका नेतृत्व करेंगे, उनको अलग से ही एक तरह से विभाग बना दिया गया था। ठीक है, अब अमर सिंह के समय में यहाँ पर देखिए, अकबर के द्वारा 1599 में अकबर का पुत्र है जहांगीर, इसको सलीम भी बोला जाता है, मेवाड़ के विरुद्ध मतलब मेवाड़ के विरुद्ध एक अभियान भेजा जाता है, सैन्य अभियान भेजा जाता है। लेकिन जो सलीम है वो इतना ध्यान नहीं देते हैं इस जो आक्रमण पे। इसके बाद 1602 में भी किया जाता है, 1603 में भी किया जाता है, 5 में भी किया जाता है। ये अभियान मतलब असफल ही रहते हैं क्योंकि सलीम जो है इस पे रुचि नहीं लेता है, जहांगीर की रुचि नहीं होती। ठीक है, 1605 में जब इनकी मृत्यु हो जाती है अकबर की, इसके बाद में एक मेवाड़ और मुगल की संधि होती है, मेवाड़ मुगल संधि।
1615 में होती है, ठीक है। 1615 में ये संधि होती है। इसमें क्या होता है कि इस समय जो मेवाड़ है काफ़ी युद्ध झेल करते करते उनकी स्थिति काफ़ी ख़राब रहती है। तो मेवाड़ के जितने भी सामंत हैं जो अमर सिंह को एक सलाह देते हैं कि हमें युद्ध नहीं जारी करना चाहिए, हमें संधि कर लेनी चाहिए। तो ना चाहते हुए भी जो अमर सिंह है वो क्या करते हैं, संधि कर लेते हैं, ठीक है। इस संधि के अंतर्गत जो इस संधि में क्या होता है कि जो जहांगीर का पुत्र है खुर्रम, खुर्रम जो है जो आगे चल के जिसे शाहजहाँ बोला जाता है, शाहजहाँ, ठीक है, इनके नेतृत्व में जो पहले आक्रमण होता है, ठीक है, मेवाड़ पर, लेकिन बाद में 1615 में अंततः इनकी संधि हो जाती है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि जब मेवाड़ मुगल की संधि होती है तो खुर्रम होता है, आक्रमण खुर्रम के द्वारा किया जाता है, ठीक है। और मुगल की तरफ से जो थे श्री जी, श्री हरि जी और सुंदरदास हस्ताक्षर करते हैं जो संधि होती है। और मेवाड़ की तरफ से हरिझाला और शुभकरण, पेपर में पूछा जाता है हस्ताक्षर कौन करता है, तो ध्यान रखिएगा मुगल की तरफ से ये थे और मेवाड़ की तरफ से ये दोनों थे, ठीक है। और खुर्रम जो होता है ये इनका मतलब नेतृत्व करता है सेना का, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा न चाहते हुए भी अमर सिंह को ये संधि करनी पड़ती है। इस संधि में क्या प्रावधान होते हैं कि जो राणा है चित्तौड़गढ़ के दुर्ग की मरम्मत नहीं करेगा, दुर्ग की मरम्मत नहीं करेगा, नहीं करेगा, ठीक है। और जो मुगल सेना को अपने मेवाड़ में रखा जाएगा, मेवाड़ में मुगल सेना रहेगी, ठीक है। और महाराणा को, अमर सिंह जो है महाराणा है, उनको बाध्य नहीं किया जाएगा विवाह संबंध के लिए। मुगल जो संबंध, वैवाहिक संबंध होते हैं, देखिए हम बाद में चर्चा करेंगे कि जो पहला मुगलों के साथ विवाह करने वाला जो राज्य था वो कछवाहा वंश है, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो इनको बाध्य नहीं किया जाएगा। तीसरा है, इनको बाध्य नहीं होंगे विवाह के लिए, विवाह संबंधों के लिए बाध्य नहीं होंगे जो अमर सिंह हैं, ठीक है। इसके अलावा जो अमर सिंह के जो पुत्र हैं करण सिंह, उनको मुगल सेवा में या मुगल दरबार में रहना पड़ेगा, ठीक है। देखिए ऐसा माना जाता है कि अमर सिंह जो है, इनको ये जब संधि होती है, ग्लानि होती है इनको, तो अपने जब संधि के बाद में एक आहड़ नाम की जगह है, आहड़, आहड़ में ये चले जाते हैं, ठीक है। आहड़ सभ्यता आपने पढ़ी होगी, ठीक है। आहड़ उदयपुर के आसपास ही है, ठीक है। वहां चले जाते हैं और यहीं पर इनकी मृत्यु हो जाती है आहड़ में। आहड़ में इनकी मृत्यु हो जाती है अमर सिंह की। आहड़ में यहाँ पर इनकी छतरियां बनी हुई, जिसे बोला जाता है महासतिया। इसे क्या बोला जाता है? महासतिया। ऐसा माना जाता है कि अमर सिंह की जब मृत्यु हो गई थी तो बहुत सारी जो इनकी रानियां थी उन्होंने यहाँ पर, मतलब यहाँ पर सती हुई थी एक साथ, तो इसलिए इस स्थल को महासतिया कहा जाता है। देखो मैंने आपको बताया था बागोर में, बागोर को कहा जाता है महासतियों का टीला और आहड़ को क्या कहा जाता है? महासतिया, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ये भूलिएगा नहीं आप, ठीक है। महासतिया क्या है? आहड़ को कहा जाता है, आहड़ को कहा जाता है जहां पर जो जितने भी मेवाड़ के राणा हैं उनकी छतरियां बनी हुई हैं। और ऐसा माना जाता है, ये भी पूछा जाता है कि सबसे पहले आहड़ में किन की छतरी बनी हुई है, तो ये आएगा आंसर आपका अमर सिंह प्रथम। अमर सिंह प्रथम, ये बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में कि आहड़ में जो महाराणाओं की, मेवाड़ के महाराणाओं की क्या है, छतरियां हैं। इसके बाद में जितने महाराणा हैं उनकी छतरियां हैं वहां पर, ठीक है। सबसे पहली जो छतरी है वो है अमर सिंह फर्स्ट की, ठीक है। तो ध्यान रखना है, महासतिया किसे कहा जाता है? आहड़ को कहा जाता है, ठीक है। जब संधि करने पर जो अमर सिंह उनको ग्लानि हुई थी तो वो कहाँ चले गए थे? आहड़ चले गए थे, ठीक है। एक और आता है इनका उमराव और सरदार।
ये दो प्रकार के इन्होंने जो इनके सामंतों को दो भागों में इन्होंने बांटा था, ठीक है। आपसे पूछ सकते हैं कि इनके जो प्रशासन में इन्होंने किस प्रकार से, क्योंकि हमारे एग्जाम में हमने देखा है कि पॉलिटिकल जो है इश्यूज वो भी पूछे जा रहे हैं, ठीक है, और कल्चरल तो वे है ही इसमें, ठीक है। तो उमराव और जो सरदार नाम से दो मतलब जो इनके जो सामंतों का विभाजन किया था अमर सिंह के द्वारा किया था। तो पूछ सकते हैं एग्जाम में उमराव क्या है, सामंतों का एक विभाजन किया गया था जो है अमर सिंह के द्वारा किया गया था, ठीक है, उमराव और सरदार नाम से, ठीक है, क्लियर है। तो इनके बाद जो है दूसरे जो शासक बनते हैं, तो हमें ध्यान रखना है अमर सिंह के विषय में भी हमें ये सारी बातें पढ़नी है, ठीक है। अब आगे इनके बाद जो बनते हैं वो है शासक कर्ण सिंह, इनके पुत्र हैं कर्ण सिंह, ठीक है। हम मेवाड़ के आधे भाग तक पहुंच चुके हैं। नेक्स्ट जो शासक है अमर सिंह के मरने के बाद में कर्ण सिंह, महाराणा कर्ण सिंह, 1620 से 28। देखिए आपको ये ज़रूरत नहीं है इनके सन याद रखने की, आपको तो बस ध्यान रखना है कि अमर सिंह के बाद में कौन शासक बना था। तो ध्यान रखिएगा महाराणा कर्ण सिंह शासक बनते हैं, ठीक है। कर्ण सिंह जो है इनके समय में मैंने अभी आपको नाम बताया खुर्रम जो है, खुर्रम को शाहजहाँ के नाम से जाना जाता है, खुर्रम जो है शाहजहाँ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और खुर्रम ने क्या किया था, जहांगीर का विरोध किया था, ठीक है, मतलब जहांगीर के समय में विद्रोह कर दिया था और ये खुर्रम भागकर कर्ण सिंह के पास आए थे। पिछोला में एक जगह है, पिछोला झील के पास, जो जग मंदिर है, जग मंदिर में ये है जो है खुर्रम यहाँ पर ठहरे थे। ऐसा माना जाता है कि जो जग मंदिर है इनके निर्माण की योजना कर्ण सिंह के द्वारा बनाई गई थी, लेकिन इसको पूरा किसने किया था, इनके पुत्र जगत सिंह फर्स्ट ने किया था, जो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इनके द्वारा यहीं पर दिलखुश महल, ठीक है, का निर्माण करवाया गया था। इनके विषय में इतना नहीं आता, बस आपको ध्यान रखना है कि खुर्रम जो है यहाँ पर आता है और कर्ण सिंह इनको यहाँ पे सहायता देते हैं। इनके बाद में जो आता है वो नेक्स्ट जो राजा है वो है जगत सिंह, महाराणा जगत सिंह। अब मेरे को इतना नहीं पढ़ना है हमें। जगत सिंह फर्स्ट, तो इन्होंने जग मंदिर, जग महल, ठीक है, इनका निर्माण करवाया था। इन्होंने एक जगन्नाथ प्रशस्ति भी लिखी थी कृष्ण दास के द्वारा, ठीक है, कृष्णदास के द्वारा जगन्नाथ। जो हमारा नेक्स्ट राजा है वो है महाराणा जगत सिंह, जगत सिंह फर्स्ट। देखो इनके विषय में आएगा कि इन्होंने एक जगन्नाथ, इंपॉर्टेंट है ये, जगन्नाथ मंदिर बनवाया था और वहां पर ही एक जगन्नाथ जो प्रशस्ति है इसी मंदिर में जगन्नाथ प्रशस्ति इन्हीं के समय लिखी गई थी। कृष्ण भट्ट, किसके द्वारा लिखी गई थी? कृष्ण भट्ट। देखिए जो जगन्नाथ प्रशस्ति है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और जगन्नाथ मंदिर किनके द्वारा बनाया गया था? जगत सिंह के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। इनके अलावा इन्होंने पिछोला झील के पास में मोहन मंदिर, इनकी एक धाईमा थी नोजूबाई, ठीक है, नोजूबाई के द्वारा धाय का मंदिर भी बनाया गया। धाय का मंदिर किनके द्वारा बनाया गया था? नोजूबाई, नोजूबाई के द्वारा बनाया गया था। ये कौन थी? राणा की धायमा, जगत सिंह की धायमा। तो ध्यान रखिएगा कि जो एक नोजूबाई के द्वारा धाय का मंदिर पूछ लिया जाता है इस प्रकार के, क्योंकि हमारा कल्चरल जो है आपके एग्जाम में है, तो ध्यान रखिएगा कि धाय का मंदिर नोजूबाई द्वारा बनाया गया था, जो जगत सिंह की धायमा थी, ठीक है, जगत सिंह की धायमा थी। और ये ध्यान रखिएगा जगन्नाथ मंदिर है जो उसमें एक जगन्नाथ प्रशस्ति भी जो मिली है हमें, और वह किसके द्वारा लिखी गई थी? कृष्ण भट्ट के द्वारा जो लिखी गई थी जगन्नाथ प्रशस्ति। ये बहुत बार पूछा गया है। और इनके अलावा इन्होंने जगत महल, ठीक है, इन सब की स्थापना के निर्माण करवाया गया था, ठीक है। और उदय सागर, उदय सागर झील के पास भी अनेक महल बनवाए, ठीक है। देखिए इसके बाद जो नेक्स्ट शासक है वो है राज सिंह, महाराणा राज सिंह। देखिए अमर सिंह के बाद कर्ण सिंह, फिर जगत सिंह फर्स्ट, फिर है राज सिंह। देखिए राज सिंह जो हैं इनके द्वारा क्या किया जाता है, जितने इनके आसपास के जो क्षेत्र जैसे डूंगरपुर है, बांसवाड़ा है, मेवाड़ के जो नियर बाय हैं, जो आसपास के जो क्षेत्र हैं, उनको क्या किया जाता है, विजित किया जाता है, ठीक है। और जो इनके समय में जो दिल्ली में है वो है शाहजहाँ। शाहजहाँ द्वारा भी जब जो राज सिंह है वो बांसवाड़ा और डूंगरपुर का जो ये प्रदेश है, बांसवाड़ा और डूंगरपुर को जीत लेते हैं, को विजित करते हैं ये। तो ध्यान रखिएगा इनके समय में शाहजहाँ है दिल्ली की गद्दी पर बैठे हैं, ठीक है। किसके पुत्र हैं? जहांगीर के पुत्र, ठीक है। मैंने आपको बताया था खुर्रम जो है जगमंदिर में ठहरे थे कर्ण सिंह के समय में, ठीक है। और जो नेक्स्ट जो है बादशाह बनता है शाहजहाँ बनता है सलीम के बाद, उनकी मृत्यु के बाद में। अब यहाँ पर देखिए राज सिंह के समय में एक घटना होती है। मैंने आपको बताया कि ये जो आसपास के इलाकों पर अपना अधिकार जमा लेते हैं राज सिंह, और जो शाहजहाँ हैं वो भी उनको इनकी अधीनता है, मतलब जो इन्होंने ये क्षेत्र विजित किए हैं उसको स्वीकार कर लेते हैं कि हाँ ठीक है। अब यहाँ पर एक चारुमती नाम से चारुमती विवाह समस्या आती है, ठीक है। इनके समय में जब शाहजहाँ की मृत्यु हो जाती है तो औरंगजेब, तो ध्यान रखिएगा राज सिंह के समय में दो मुगल बादशाह आएंगे। शाहजहाँ जो थे जब बांसवाड़ा और डूंगरपुर पर ये अधिकार करते हैं राज सिंह, तो जो उसके जो अधीनता ये करते हैं, मतलब उनको मान लेते हैं, अधीनता को स्वीकार कर लिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर जब औरंगजेब जब शासक बनता है तो राज सिंह जो है एक समस्या आती है, चारुमती विवाह समस्या। ये चारुमती विवाह समस्या क्या है, देखिए ये किशनगढ़ की एक राजकुमारी है चारुमती, ठीक है। किशनगढ़ के राजा के द्वारा दबाव में आकर अपनी पुत्री चारुमती का विवाह औरंगजेब से तय कर दिया जाता है। किशनगढ़ के राजा की पुत्री है।
ध्यान से देखिए, किशनगढ़ के राजा की पुत्री कौन है? चारुमती। ठीक है, इनका विवाह औरंगजेब से तय हो जाता है, मतलब सगाई, मतलब दबाव हो जाता है इस तरीके से कि हम औरंगजेब से विवाह कर देंगे। लेकिन जो चारुमती है वो राज सिंह को पत्र लिखती है, क्योंकि वो चारुमती जो है विवाह नहीं करना चाहती है। ठीक है, इस विवाह से ये सहमत नहीं है। अब इस पत्र को पढ़कर औरंगजेब के विरोध की चिंता करते हुए अब क्या होता है कि औरंगजेब के विरोध की चिंता ना करते हुए राज सिंह जो हैं वो किशनगढ़ पर आक्रमण कर देते हैं, मतलब किशनगढ़ की तरफ बढ़ते हैं और वहाँ पर चारुमती को वहाँ से लेकर आ जाते हैं विवाह के लिए। ठीक है, इससे क्या होता है, औरंगजेब जो है उसका अपमान होता है, क्योंकि इनका विवाह तो, औरंगजेब का विवाह तो चारुमती से तय हो गया था, ठीक है, एक तरह से मतलब मान लिया था किशनगढ़ के राजा ने। लेकिन चारुमती जब पत्र लिखती है राज सिंह को तो क्या होता है, राज सिंह किशनगढ़ जाते हैं और चारुमती को वहां से लेके आ जाते हैं। इस प्रकार औरंगजेब का जो मनमुटाव हो जाता है राज सिंह से। ठीक है, यहीं पर एक और घटना होती है, हांडी रानी का बलिदान। ध्यान रखिएगा क्या है चारुमती विवाह प्रश्न क्या है, ध्यान रखिएगा, ये पूछ लिया जाता है चारुमती विवाह क्या है समस्या। यहाँ पर एक जब औरंगजेब का यहाँ इसमें अपमान हो गया, ठीक है, राज सिंह जो चारुमती को लेके लौट आते हैं वहाँ से, किशनगढ़ से आ जाते हैं, मेवाड़ आ जाते हैं, तो औरंगजेब के द्वारा मेवाड़ पर क्या कर दिया जाता है, आक्रमण कर दिया जाता है। क्रोध के कारण क्या होता है, औरंगजेब मेवाड़ पर आक्रमण कर देता है। ठीक है, अब इस आक्रमण को रोकने की जो जिम्मेदारी है सलूम्बर के रावत रतन सिंह को दी जाती है। किसको दी जाती है? सलूम्बर के रावत रतन सिंह को दी जाती है। रतन सिंह जब ये आक्रमण को रोकने के लिए जा रहा होता है तो उस समय ये नवविवाहित इनकी जो एक पत्नी है सहल कंवर, हांडी रानी सहल कंवर, कुछ दिनों पहले इनका विवाह हुआ, ये नवविवाहित पत्नी है इनकी, नवविवाहिता।
ठीक है, ये सलूम्बर के रावत रतन सिंह की पत्नी है ये हांडी रानी सहल कंवर। ठीक है, तो जब मेवाड़ पर जो औरंगजेब के आक्रमण को रोकने के लिए सलूम्बर का रावत रतन सिंह आगे बढ़ता है तो उसे अपनी नवविवाहिता पत्नी की याद आ जाती है। तो वो अपने जो सैनिक हैं उनको बोलते हैं, जाओ मेरी रानी से कुछ निशानी लेके आओ कि जिससे मुझे उसकी याद ना आए, युद्ध क्षेत्र में जाते हुए, युद्ध करते हुए मुझे उसकी याद ना आए। सहल कंवर जो है इस बात से चिंतित होती है कि अगर जो रतन सिंह को मेरी याद आएगी तो वो युद्ध लड़ नहीं पाएंगे, अपने कर्तव्य को पालन नहीं कर पाएंगे। तो वो क्या करती है, जो सैनिक जो जाते हैं इसे निशानी लेने के लिए, वो अपना सर काट के एक निशानी के तौर पर दे देती है। तो एक तरह से इनका महान बलिदान, मतलब एक तरह से न केवल यहाँ पर देखिए जो है शासक वर्ग है, जो शासक लोग हैं या महाराणा हैं वो बलिदान देते हैं या सेनापति, एक जो रानियाँ हैं वो भी मतलब एक तरह से अपने प्राण न्यौछावर करने के लिए तैयार हैं देश के लिए। ठीक है, तो मतलब कर्तव्य का पालन नहीं करेगा इनका जो पति है, तो इसलिए अपना सर काट के वो सैनिक को दे देती है निशानी के तौर पे। जैसे ही रतन सिंह जो अपनी नवविवाहिता पत्नी का जो सर देखते हैं, कटा हुआ सर देखते हैं, तो वो एक तरफ से मतलब उनमें एक मतलब उनके हाथ कपकपाते हैं, उनकी भुजाएं दुर्बल हो जाती हैं, लेकिन फिर भी वो रानी के बलिदान को गवाया नहीं जाने देना चाहते। और वो क्या करते हैं, इस युद्ध में जो औरंगजेब के साथ हो रहा है वो उसमें विजय होते हैं और वीर गति को प्राप्त होते हैं। ठीक है, विजय होते हैं और वीर गति को प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार ध्यान रखिएगा कि जब मेवाड़ पर आक्रमण होता है तो जिम्मेदारी रावत सिंह को सौंपी जाती है। एक्चुअली क्या हो रहा होता है यहाँ पर, जब चारुमती और राज सिंह का विवाह हो रहा होता है, उस विवाह को रोकने के लिए ही औरंगजेब आता है यहाँ पर। ठीक है, अब विवाह हो रहा है और मेवाड़ पर आक्रमण भी हो रहा है, तो ये जिम्मेदारी रतन सिंह को सौंप दी जाती है और यही जो घटना हो जाती है। तो ध्यान रखिएगा, पेपर में पूछा जा सकता है, हांडी रानी का नाम पूछा जा सकता है कि ऐसी कौन सी रानी थी जिसने अगर उसके जो पति ने, जो सलूम्बर के रत्न सिंह ने जो है उन्होंने एक निशानी मांगी थी तो उन्होंने अपना सर काट के दे दिया था। तो कौन सी रानी थी? हांडी रानी सहल कंवर थी। तो ध्यान रखिएगा ये बात। तो ये किन के समय में होती है? राज सिंह के समय में होती है। देखिए राज सिंह के समय में एक और घटना होती है, एक बहुत सारी मतलब इनके समय में बहुत घटनाएं होती है, क्योंकि औरंगजेब जो है देखिए औरंगजेब जो है बहुत कट्टर मुसलमान होता है और क्या करता है, इस समय हिंदू मंदिरों को तोड़ने की कोशिश भी की जाती है। और यहाँ पर एक गोसाई ब्राह्मण होते हैं। कौन? गोसाई ब्राह्मण। गोसाई ब्राह्मण जो है राज सिंह के दरबार में आते हैं और वो इनके यहाँ शरण लेते हैं। तो राज सिंह इन गोसाई ब्राह्मणों को शरण देता है। और काकरोली में, काकरोली जगह है, वहाँ पर द्वारिकाधीश की मूर्ति लगाकर स्थापना की जाती है। इसी प्रकार नाथद्वारा में भी श्रीनाथ जी की मूर्ति, श्रीनाथ जी की मूर्ति लगाकर जो गोसाई ब्राह्मण है जो औरंगजेब के डर से राज सिंह की शरण में जाते हैं, तो वो जो राज सिंह है इन ब्राह्मणों को गोसाई ब्राह्मण पूछा जाता है कौन सी गोत्र के थे, तो गोसाई ब्राह्मण आते हैं राज सिंह के दरबार में, ठीक है। और वो नाथद्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति को स्थापित करते हैं और काकरोली में द्वारिकाधीश की मूर्ति को स्थापित किया जाता है। ध्यान रखिएगा इन घटनाओं को। औरंगजेब के द्वारा एक कर होता है जजिया, जजिया कर लगाया जाता है औरंगजेब के द्वारा, ठीक है, जिसका विरोध राज सिंह के द्वारा किया जाता है। देखिए जजिया कर क्या है, ये सिर्फ हिंदू जो देखिए जजिया कर क्या होता है, जजिया कर वो है ये जो सिर्फ हिंदू जो जनता है उन पर लगाया जाता था, हिंदू जनता पर ही ये कर लगाया जाता है, ठीक है, जिसका विरोध किनके द्वारा किया जाता है, राज सिंह के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसी कारण औरंगजेब का जो काफ़ी विरोध भी होता है और राज सिंह इनको पत्र भी लिखते हैं औरंगजेब को कि आप इस कर को हटाइए, लेकिन औरंगजेब ये नहीं मानता। देखो 1689 में ये कर लगाया जाता है, पूछा भी जाता है अगर एग्जाम में, ये डेट आप ध्यान रखिएगा। तो इस कर का विरोध भी किया जाता है, ठीक है। देखिए राज सिंह जो है इनके समय में एक बहुत एक निर्माण कार्य होता है, राजसमंद
बात कर लेगा तो उनसे।
झील का निर्माण करवाया जाता है इनके समय में।
हाँ, उनके
तो ध्यान रखिएगा, इनके निर्माण कार्य हम पढ़ लेते हैं। राज सिंह के निर्माण कार्य,
एक वाले के टाइम है भगवान
ठीक है, राजसमंद है, राजसमंद झील का निर्माण, ठीक है, राजसमंद झील का निर्माण कराया जाता है गोमती नदी के जो जल बहाव को रोककर राजसमंद झील का निर्माण करवाया जाता है राज सिंह के द्वारा। ठीक है, यहाँ पर एक राज प्रशस्ति लगी हुई है, राज प्रशस्ति, इसी झील के किनारे राज प्रशस्ति लगी हुई है, जिससे रणछोड़ भट्ट ने लिखा था, रणछोड़ भट्ट ने लिखा था। ठीक है, ये विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति या शिलालेख है। देखिए प्रशस्ति किस पर लिखी जाती है? शिला पे ही लिखी जाती है। तो विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख आ जाए, विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति आ जाए, तो ये कौन सी आ जाएगी? मतलब ये शिलालेख ही आता है मोस्टली, तो आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो शिलालेख है ये। दोबारा ही पढ़ा। देखिए अब हम पढ़ लेते हैं राज सिंह के निर्माण कार्य। इन्होंने राजसमंद झील का निर्माण करवाया था गोमती नदी के जल बहाव को रोककर। ठीक है, राजसमंद झील का निर्माण करवाया। यहीं पर एक शिलालेख लिखा हुआ है जिस पर राज प्रशस्ति है। शिलालेख पर राज प्रशस्ति लिखी हुई है, इसे राज प्रशस्ति कहा जाता है। ठीक है, जिसको लिखा था रणछोड़ भट्ट ने। तो ये ध्यान रखिएगा, रणछोड़ भट्ट ने राज प्रशस्ति लिखी थी। और ये जो शिलालेख है विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख है। जो ये प्रशस्ति है विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख है। इसे नौ चौकी के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, नौ चौकी के नाम से किसको जाना जाता है? राजसमंद झील पे जो शिलालेख है, जो राज प्रशस्ति है, ठीक है, वो किसने लिखी थी? राज प्रशस्ति रणछोड़ भट्ट ने लिखी थी। और ये बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राजसमंद झील कौन सी नदी पर? गोमती नदी जो है उसके बहाव को रोककर बनाया गया था और विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख है। ठीक है, और इसे नौ चौकी भी कहा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है राज सिंह के विषय में, जो ये निर्माण कार्य हैं। इनके समय में बहुत सारे जो है लेखकों ने इनके बारे में राज जो है विलास करके एक बुक भी लिखी थी, राज विलास, ठीक है। जो राजविलास है वो कवि बाण द्वारा लिखी गई है, ठीक है। इसी प्रकार से राज रत्नाकर जो है एक ग्रंथ भी लिखा गया है, ठीक है। तो इस प्रकार ध्यान रखिएगा। इनके समय में एक और घटना होती है, मेवाड़ सिसोदिया, मतलब मेवाड़ और सिसोदिया जो है, सॉरी मेवाड़ सिसोदिया नहीं, सिसोदिया और मारवाड़। यहाँ पर ये क्या है कि जब मारवाड़ के राजा जसवंत सिंह, हमको आगे पढ़ेंगे, जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाती है तो औरंगजेब द्वारा अजीत सिंह को मतलब उनका दावेदार स्वीकार नहीं किया जाता है। तो इसके बाद में जो अजीत सिंह है वो आते हैं राज सिंह के पास में। तो अजीत सिंह को राज सिंह क्या करते हैं, शरण देते हैं, ठीक है। तो एक सिसोदिया मारवाड़ जो एक मतलब इनके मध्य में एक मुगल से संघर्ष होता है, सिसोदिया मारवाड़ और मुगल संघर्ष के नाम से आता है, ठीक है। तो मतलब जो अजीत सिंह का जो शरण देने के बाद में जो राज सिंह है औरंगजेब का क्या करते हैं, विरोध करते हैं। तो आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही, आगे और पढ़ेंगे, ठीक है। और मिलते हैं नई वीडियो में। आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और thank you.